हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari Media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के Today Breakingnews 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, उत्तर बिहार में अगले दो दिन आंधी पानी के साथ ओलावृष्टि के आसार, पांच दिनों तक बादल छाए रहने की उम्मीद। जी हां, उत्तर बिहार में अगले 48 घंटे में पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने का अनुमान है। इसके प्रभाव से मुजफ्फरपुर सहित कई जिलों में 9 से 11 मई के बीच हल्की बारिश हो सकती है। साथ ही इस दौरान आंधी व ओलावृष्टि के भी आसार है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय पूसा की ओर से पूर्वानुमान जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि अगले पाँच दिनों तक हल्के से मध्यम बादल छाए रह सकते हैं। अगले एक से दो दिनों तक मौसम शुष्क रहने की संभावना है। इसके बाद हल्की बारिश हो सकती है। इस दौरान अधिकतम तापमान सैंतीस से उनचालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। वहीं न्यूनतम तापमान 24 से 26 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। साथ ही 7 से 11 मई के बीच औसतन 15 से 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पूर्वा हवा चलने का अनुमान है। बड़ी खबर, छात्रों की सुविधा के लिए बिहार से चलेगी स्पेशल ट्रेनें, किराए में राहत नहीं। जी हां, एनटीपीसी के पदों पर भर्ती के लिए इसी महीने के 9 व 10 तारीख को दूसरे चरण की परीक्षा को लेकर रेलवे प्रशासन की ओर से अलग अलग स्तरों पर तैयारी की जा रही है। भारतीय रेलवे की ओर से बिहार के परीक्षा केंद्रों के लिए देश के अलग अलग शहरों से 10 जोड़ी परीक्षा स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। इसके अलावा एनटीपीसी की परीक्षा केंद्रों वाले शहरों के रेलवे स्टेशन पर भी रेलवे की ओर से विशेष तैयारी की जा रही है। पटना जंक्शन पर एनटीपीसी की परीक्षा के लिए विशेष तैयारी की जा रही है। जंक्शन के एक वरीय रेलवे अधिकारी ने बताया कि 9 व 10 मई को स्टेशन पर भीड़ भाड़ वाले जगहों पर विशेष चौकसी बरती जाएगी। साथ ही दोनों दिन जंक्शन के सभी फुट ओवर ब्रिज पर आरपीएफ के जवान तैनात रहेंगे। एफओबी पर यात्रियों को खड़ा या बैठने की अनुमति नहीं होगी। जंक्शन पर भीड़ को नियंत्रित करने के लिए अतिरिक्त सुरक्षा बल तैनात किए जाएंगे। रेलवे प्रशासन की ओर से आरपीएफ और जीआरपी के सभी जगह तैनात करने को कहा गया है। टिकट चेकिंग के लिए भी विशेष प्रबंध होंगे। आपको बता दें कि देश भर के विभिन्न हिस्सों से पैंसठ परीक्षा स्पेशल ट्रेन चलाने जा रही है। अगली बड़ी खबर, बिहार पुलिस एसआई और सार्जेंट मुख्य परीक्षा का रिजल्ट हुआ जारी। जी हां, बिहार पुलिस अधीनस्थ सेवा आयोग ने पुलिस सब इंस्पेक्टर और सार्जेंट मुख्य परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है। परीक्षार्थी आधिकारिक वेबसाइट B P S C dot Bihar dot N I C dot in पर जाकर अपना परीक्षा परिणाम चेक कर सकते हैं। रिजल्ट के साथ साथ कटऑफ भी जारी की गई है। दारोगा सार्जेंट की मुख्य परीक्षा 24 अप्रैल को आयोजित हुई थी। ये परीक्षा बिहार पुलिस में एसआई के उन्नीस सौ अंठानवे और सार्जेंट के 215 पदों पर भर्ती के लिए हो रही है। आपको बता दें कि परीक्षा में कुल पैंतालीस हजार एक सौ तेईस ने दोनों शिफ्टों की मुख्य परीक्षा दी थी। इनमें से कुल चौदह हजार आठ सौ छप्पन उम्मीदवारों ने मुख्य परीक्षा पास की है। वहीं कटऑफ की बात करें तो जनरल वर्ग पुरुष की कटऑफ एक सौ उनचास दशमलव चार और जनरल वर्ग महिला की कटऑफ एक सौ इकतीस दशमलव आठ रही है। वहीं ईडब्ल्यूएस पुरुष वर्ग की कटऑफ एक सौ बयालीस दशमलव आठ और ईडब्ल्यूएस महिला वर्ग की कटऑफ एक सौ इक्कीस दशमलव दो रही है।
अगली बड़ी खबर, बीपीएससी पीटी की परीक्षा आठ मई को अड़तीस जिलों के एक हजार तिरासी केंद्रों पर परीक्षा होगी, घंटा भर पहले सेंटर पहुंचे। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोग की सड़सठवीं पीटी आठ मई को होने वाली है। आयोग के संयुक्त सचिव सब परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने बताया कि इस बार छह लाख दो हजार अभ्यर्थियों ने परीक्षा फॉर्म भरा है। अब तक हुए बीपीएससी पीटी परीक्षाओं में यह सर्वाधिक आंकड़ा है। लगभग चार लाख अभ्यर्थियों के परीक्षा में शामिल होने की संभावना है। अगली बड़ी खबर, पटना में कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ रहा है, हर दिन मिल रहे हैं नए मरीज। जी हाँ, देश में कोरोना की चौथी लहर की आशंका के बीच कई जगहों पर लगातार संक्रमण की रफ्तार बढ़ी है। राजधानी पटना भी इसे अछूता नहीं है। पटना में हर दिन औसतन पाँच से छह नए संक्रमित मिल रहे हैं। पिछले 24 घंटे के दौरान पटना में कोरोना के सात नए मरीज मिले हैं। आपको बता दें कि बीते एक हफ्ते में पटना में सक्रिय संक्रमितों की संख्या बढ़कर दोगुनी हो गई है। पिछले महीने 28 अप्रैल को पटना में सक्रिय संक्रमितों की संख्या 18 थी। 4 मई को यह संख्या बढ़कर 36 हो गई है। अगली बड़ी खबर, यूपीएससी का एग्जाम कैलेंडर हुआ जारी। 28 मई 2023 को होगी सिविल सर्विसेज की प्रारंभिक परीक्षा। जी हाँ, यूपीएससी ने वर्ष 2023 के विभिन्न भर्ती परीक्षाओं का कैलेंडर गुरुवार को जारी कर दिया है। कैलेंडर में परीक्षा की तिथि व नोटिफिकेशन जारी होने की तिथि जारी की गई है। स्टूडेंट यूपीएससी की वेबसाइट यूपीएससी डॉट गवर्नमेंट डॉट इन पर जाकर परीक्षा तिथि देख सकते हैं। जारी कैलेंडर के अनुसार यूपीएससी सिविल सर्विसेज प्रीलिम परीक्षा 2023 व आईएफएस 2023 का आयोजन 28 मई 2023 को होगा। इसकी अधिसूचना 1 फरवरी 2023 को जारी की जाएगी। इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 21 फरवरी 2023 है। साथ ही यूपीएससी ने कहा कि परिस्थितियों के मुताबिक परीक्षा की तारीखें बदली जा सकती है। सिविल सेवा मुख्य परीक्षा 2023 का आयोजन 15 सितंबर से शुरू होगा, जो 5 दिनों तक चलेगी। अगली बड़ी खबर, पटना के सभी पर्यटन स्थलों पर बनेंगे सेल्फी पॉइंट, फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम से होगा राज्य को फायदा। जी हाँ, बिहार के सभी पर्यटन स्थलों पर सेल्फी पॉइंट बनाए जाएंगे ताकि वहां आने वाले पर्यटक तस्वीर खींचकर इंटरनेट मीडिया पर प्रचारित प्रसारित कर सके। पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद की अध्यक्षता में गुरुवार को हुई विभागीय समीक्षा बैठक में इस बाबत निर्णय लिया गया है। मंत्री नारायण प्रसाद ने कहा कि देश विदेश के पर्यटक सेल्फी को फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर अपलोड करेंगे तो बिहार के पर्यटन केंद्रों की जानकारी अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचेगी। उन्होंने बिहार पर्यटन की वेबसाइट को अपडेट करने व उसमें पर्यटन केंद्रों की विस्तृत सूचना और तस्वीर अपलोड करने को कहा है ताकि पर्यटक बिहार आने से पहले विस्तृत जानकारी ले सके। पर्यटन सूचना केंद्रों को भी आधुनिक सुविधा से लैस करने व आने जाने वाले को पर्यटकों का आंकड़ा संरक्षित रहने का निर्देश दिया गया है। अगली बड़ी खबर, सीएम नीतीश ने बिहार के पहले पशु विज्ञान विश्वविद्यालय का किया शिलान्यास, कहा कई अच्छे काम किए लेकिन चर्चा नहीं होती।
जी
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल आठ सौ नवासी छब्बीस करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय के भवनों का शिलान्यास एवं कार्यारंभ किया। सीएम ने विश्वविद्यालय के नए भवनों का शिलापट अनावरण कर शिलान्यास तथा आधारशिला रखकर कार्यारंभ। इस दौरान उप मुख्यमंत्री सह पशु एवं मत्स्य संसाधन मंत्री तारकिशोर प्रसाद, भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी और बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर रामेश्वर प्रसाद सिंह भी मौजूद रहे।
किया।
इस मौके पर मुख्यमंत्री ने कहा कि बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय के भवनों का आज शिलान्यास हुआ है, मुझे इसको लेकर काफी खुशी है। उन्होंने कहा कि देश में कहीं भी पशुओं का कोई विश्वविद्यालय नहीं था। पशुओं के नाम पर हम लोगों ने बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय बिहार में बनाया है। अब सुन रहे हैं कि कई जगहों पर इस पर काम होने लगा है। बड़ी खबर, अठासी साल बाद होगी खंडित मिथिला। झंझारपुर सहरसा के बीच सात मई से चलेगी उद्घाटन स्पेशल ट्रेन, रेल मंत्री करेंगे लोकार्पण। जी हाँ, कोसी और मिथिलांचल के लोगों के लिए आज यानी सात मई का दिन ऐतिहासिक होने वाला है। मिथिलांचल और कोसी के लोगों का सपना अठासी साल बाद साकार होने जा रहा है। अठासी साल बाद सात मई को खंडित मिथिला एक होने जा रही है। इस क्षेत्र में एक बार फिर विकास की सिटी सुनाई देगी। मिथिलावासी करीब नौ दशक से इस घड़ी के पल के बिछाकर इंतजार कर रहे थे। अब वह सपना हकीकत में बदलने जा रहा है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव आज यानी सात मई को Darbhanga Saharsa via Supauli Nirmali rail line का दोपहर दो बजे लोकार्पण करेंगे। साथ ही आज ही के दिन झंझारपुर से सहरसा तक उद्घाटन स्पेशल ट्रेन चलेगी। समस्तीपुर मंडल के डीआरएम आलोक अग्रवाल ने बताया कि रेल मंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नवनिर्मित रेलखंड का उद्घाटन करते हुए झंझारपुर सहरसा उद्घाटन स्पेशल ट्रेन को रवाना करेंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में मिड डे मील के मेनू में हुआ बदलाव, छात्रों को सलाद की जगह मिलेगा पुलाव। जी हाँ, शिक्षा विभाग ने पीएम पोषण योजना के मेनू में बदलाव किया है। अब स्कूल में बच्चों को सलाद की जगह सब्जी युक्त पुलाव दिया जाएगा। शिक्षा विभाग ने सभी एचएम को पत्र भेजकर इसकी जानकारी दी है और मेनू के अनुसार बच्चों को एमडीएम यानी कि मिड डे मील देने को कहा गया है। बताया जा रहा है कि गर्मी की वजह से अक्सर स्कूलों में समय से पहले ही मिड डे मील तैयार हो जाता है। हरा सलाद काटे जाने के तुरंत बाद उपयोग में नहीं लाए जाने के पर खराब हो जाता है। गंधयुक्त हो जाने की वजह से खाने योग्य नहीं रहता है। इससे बच्चों के बीमार होने की आशंका बनी रहती है। इसकी वजह से सलाद को मेनू से हटाया गया है। सलाद में पाए जाने वाले पोषक तत्वों की भरपाई के लिए सब्जी युक्त पुलाव खुलाने को कहा गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार के सभी जिलों में साल के अंत तक चलेगी इलेक्ट्रिक और सीएनजी बसें, प्रदूषण कम करने में होगी सहायता। जी हाँ, राज्य अत्यधिक प्रदूषण से राहत एवं बेहतर पर्यावरण के लिए राज्य भर में इस साल के अंत तक सीएनजी व इलेक्ट्रिक बसें दिखाई देने लगेगी। इसको लेकर परिवहन ने विभागीय तैयारी पूरी कर ली है। कुछ तकनीकी कारणों से पटना के अलावा एक दो जिलों में भी इसकी शुरुआत की गई है, लेकिन अब बहुत जल्द राज्य में सभी जिलों में सीएनजी व इलेक्ट्रिक बसें चलेगी, जिसका लाभ आम लोगों को मिलेगा। इसके साथ ही प्रदूषण कम करने में सहायता मिलेगी। ये बातें शुक्रवार को परिवहन मंत्री शीला कुमारी ने अधिवेशन भवन में आयोजित चलन दस्ता सिपाहियों के एक दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम में कही।
अगली बड़ी खबर, पेट्रोल डीजल के नए रेट जारी, जाने बिहार में तेल की कीमत। जी हाँ, बिहार में पेट्रोल डीजल की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी है। तेल कंपनियों ने मंगलवार को पेट्रोल और डीजल के रेट जारी कर दिए हैं, जिसके मुताबिक बिहार में पेट्रोल की कीमत में चार पैसे की कमी और डीजल की कीमत में तीन पैसे की कमी आई है। आपको बता दें कि बिहार में आज पेट्रोल एक सौ अठारह दशमलव बाईस रुपये प्रति लीटर और डीजल की कीमत एक सौ दो दशमलव इक्यानवे रुपये प्रति लीटर है। वहीं पटना में पेट्रोल आज एक सौ सोलह दशमलव तेईस रुपये प्रति लीटर और डीजल एक सौ एक दशमलव जीरो छः रुपये प्रति लीटर है। यहाँ पेट्रोल की कीमत में अठासी पैसे और डीजल की कीमत में तिरासी पैसे की कमी आई है। बिहार के अन्य जिलों में भी कुछ इसी प्रकार पेट्रोल डीजल के रेट है।
खबर, बिहार के स्कूल कॉलेज में अब ऑनलाइन क्लास की तैयारी, बढ़ते कोरोना को देखते हुए शिक्षा विभाग अलर्ट।
जी हाँ,
बिहार के सभी विश्वविद्यालय और कॉलेज में अब 50 प्रतिशत क्लास ऑनलाइन चलाए जाएंगे। कोरोना वायरस के बढ़ते खतरे को देखते हुए फैसला किया गया है। पहले भी इस वायरस के कारण शिक्षा व्यवस्था गड़बड़ा गई थी।
अब
कोरोना की चौथी लहर की आशंका को देखते हुए शिक्षा विभाग एक खास किस्म की मैकेनिज्म बनाएगा, जिसमें केवल ऑफलाइन क्लास ही नहीं बल्कि ऑनलाइन क्लास भी कंडक्ट कराए जाएंगे। 50 प्रतिशत क्लास ऑनलाइन ही लिए जाएंगे। इसको लेकर विभाग जल्द ही कुलपतियों और आईटी आईसीटी एक्सपर्ट की बैठक करेगा। बिहार के सभी विश्वविद्यालय में वाईफाई उपलब्ध कराया जा चुका है। बड़ी खबर, बिहार में अब कामगारों को आठ घंटे से ज़्यादा काम करने पर मिलेगा दोगुना वेतन, विभाग ने जारी किया नियमावली।
जी हाँ,
कल कारखानों में ऐसे कामगार हैं जिनसे ओवरटाइम के नाम पर आठ घंटे से ज़्यादा काम कराया जाता है, लेकिन अब उन्हें उनकी मेहनत का अलग से लाभ मिलेगा। श्रम संसाधन विभाग ने नियमावली बनाई है, जिसमें बिहार के निबंधित कल कारखानों में आठ घंटे से ज़्यादा काम करने वाले कामगारों को अब दोगुना वेतन देना पड़ेगा। इस फैसले से राज्य भर के निबंधित 8000 से ज़्यादा कारखानों के 2 लाख से अधिक कामगारों को फायदा होगा।
नई।
नई नियमावली के मुताबिक 8 घंटे से ज़्यादा काम कराने पर कारखाना मालिक को कामगारों को दोगुना वेतन देना पड़ेगा। यह नियमावली कामगारों व नियोक्ताओं के बीच बेहतर संबंध बनाने के लिए तैयार की गई है। इसमें निर्धारित किया गया है कि निबंधित कारखानों में काम करने वाले कामगारों से तय अवधि में ही काम कराया जाए। सप्ताह में एक साप्ताहिक अवकाश मिलाकर कामगारों को अपने काम के लिए अधिकतम 48 घंटे देना होगा। अगर इसके अलावा उनसे काम लिया जाता तो इसके लिए अलग से वेतन भुगतान किया जाएगा। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार में ऑनलाइन क्लास कराए जाने का फैसला सही है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।